नमस्कार दहुत स्वागत आपका बिहार में जानेंगे 10-11 फरवरी का मौसम अपडेट बिहार में फरवरी में ही दिसंबर जनवरी के जैसे हालात जो है वह मासूस हो रहे यानि की ठंड के जो हालात है बसंद पंजमें के बाद भी लोगों को रात में कंबल या फिर उनी चादर की जरूरत पड़ती थी लेकिन इस वार रजाई सिमटने का नाम ही नहीं ले रही है और मौसम में लगतार बदलाव देखने को मिल रहा है मौसम में एक तरफ जहां ठंड का कहर जारी है तो वहीं दूसरी तरफ बारिस को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है ऐसे में मौसम विभाग ने साथ तोर पे कहा है कि फरवरी महीने में लोगों को ठंड से रहात नहीं मिलने वाला है मौसा विभाग ने बिहार के कई जुलों में बारिस को लेकर अलर्ट जारी किया है तो हम आगे परदेश में बारिस को लेकर जानेंगे उससे पहले जान लेते हैं परदेश में तापमान की क्या इसीती है उतर पस्चिन बिहार के तहत आने वाले जिलों में पस्चिन चमपारण, सिवान, सारन, पुर्वी चमपारण, गुपालगंज में आउस्तन अधिक्तम तापंद 32-24 डिगरी रहने की बाद कही गई है वहीं अगर हम उत्तर मध्य बिहार की बात कर ले तो इसके तहट आने वाले जिलों में सीता मढ़ी, मधुबनी, मुझफर पूर, दर्भंगा, वैसाली, सिभर, समस्तिपूर और में आउस्तम अधिक्तम तापमान जो है 22-24 डिग्री रहनी की बात कही गई है तो वहीं नियु कि अगर हम नियुद्धम तापमान की बात करने तो इह 12-14 डिग्री रहने की बात कही गई है दर्षिन मध्य बिहार के तहट आने वाले जिलों में पटना, गया, नलंदा, सेकपूरा, नवादा, वेगुसराय, लक्किसराय, जहानाबाद का आउस्तन अधिक्तम तापमान जह 22-24 डिग्री रहने की बात कही गई है जबकि नियुद्धम तापमान जह 12-14 डिग्री रहने की बात कही गई है वहीं अगर हम दर्षिन पूर बिहार की बात करने तो इसके तहार आने वाले जिलों में भागलपूर, बांका, जम्मुई, मंगेर, खगडिया का अधिक्त जह 22-26 डिग्री रहने की बात कही गई है इसका नियुद्धम तापमान भी 12-14 डिग्री रहने की बात कही गई है मौसम विभाग के तरफ से जारी अपडेट के अनुसार 10 फरवरी को पटना, गया, नालंदा, नवादा, लखी सराय, बेगु सराय, सिखपूरा, जहानाबा भागलपूर, मांका, जमुई, बुंगेर और खागाडिया जिले में कुछ हिस्सों में हलकी बारिस के असार बताये गए हैं, वही 11 फरवरी को परदेश में मौसम सुस्क बने रहने की संभावना है, तो यह थे 10 और 11 फरवरी के मौसम के अपडेट, बिहार और बिहार से ज तुझी इजाजत, धन्यवाद